परिय के जादुए जुमके बहुत समय पहले की बात है। किसी काउं में वानी अपने माता पिता के साथ रहती थी। उस काउं में एक बहुत बड़ा मंदिर था। उस मंदिर के सामने ही वानी के माँ फूल बेचा करती थी। वानी के पिता हमीशा बिमार रहते थे और वो बोल नहीं सकते थे। वानी दिखने में बहुत ही काली और पत्सूरत थी जिसकी वज़ा से गाउं की लड़कियां उसका मजा अकुडाती थी। एक बार की बात है वानी के मां बगीचे में फूल दोड रही थी। तब ही एक सापने आकर उसके मां को डस लिया और उसके वही मिर्ति हो गई। मां के मरने के बार वानी के उपर दुखों का पहार तोड गया। उसके घर में कोई कमाने वाला नहीं था। वानी उसे मंदिर के सामने फूल बेच कर अपना गुजारा किया करती थी वानी शिवजी जी की बहुत बड़ी भक्त थी खाली टाइम में वो शिवजी जी की पूजा अरजना भी करती थी बतसूरत होने की वज़ा से कोई भी वानी को पसंद नहीं करता था उसकी कोई भी सहेली नहीं थी एक लड लिया मैंने तब ही आपको कुछ नहीं कहा मेरे पिता घर पर लाचार हैं बदसूरती की वज़े से कोई मुझसे सही से बात ही नहीं करता कुछ तो चमतकार करिया प्रभू पूजा करने के बाद वानी घर आ रही थी तब ही उसे रास्ते में एक चमकती चीज नजर आई अर बहुत ही कीमती लग रहा है लगता है किसी का गिर गया होगा तब ही वहां एक परी आती है और वानी से कहती है वानी ये जुमके तुमारे लिए ही है मेरे लिए कहीं आप मुझसे मजाग तो नहीं कर रही हो ना नहीं वानी ये जुमके यहां पर कई वर्सों से रखे हुए है किसी को नजर नहीं आया तुम बहुत खुश किसमत हो जो तुम्हें ही मिला ये कोई साधारण जुमके नहीं है ये एक चादोई जुमके है तुम इसे लेकर अपने घर जाओ ये तुम्हारा है धन्यवाद प बारे में बताती है उसके पिता सिर्फ सिर हिला रहे थे क्योंकि वो बोल तो सकते नहीं थे वो अपने बापु को खाना खिलाकर अपने कमरे में गई और जुमके पहनने लगी जुमका पहनने की भाद जब उसने अपना चहरा शीशे में देखा तो वो एहरान रह गई क्यो कैसे हो गई वाणी ने आरूशी को जवाब नहीं दिया और खुशी-खुशी सबको अपना बतला हुआ रोब दिखाने चली गई थोड़ी देर बाद जब वो घर आती है तो उसने देखा उसके पिता पिस्तर पर बैठ कर कुछ बड़बड आ रहे थे वो जैसे ही अपने पि और बोल भी सकता हूँ वारी अपने पिता को जुंके के बारे में बताती है पिता जी आप भी कल से मेरे साथ फूल बेचने चलो ना सब आपको देखकर हैरान रह जाएंगे अगले दिन जब दोनों सो के उड़ते हैं तो वो हैरान रह गए क्योंकि उनकी टोटी-फोटी ज ये सब जादूई जुमके का कमाल है तुम सही बोल रही हो ये सब जरूर तुमारे अच्छे कर्मों का फल है आप उनके पास सब था उन्हें फूल बेचने की जरूरत नहीं थी उनके घर गाड़ी नौकर चाकर सारी चीज़े थी वानी अपने पिता से बोलती है पिता जी तैयार हो जाएए मंदिर चलते हैं भूले नात को धन्यवाद पर के आते हैं तब ही उसकी सहेली आरूशी वानी को फूल बेचने के लिए बुलाने आती है उसकी तूटी फूटी जोपड़ी की जगह एक बहुत बड़ी बिल्डिंग देखकर आरूशी हैरान रह जाती है और फिर वहीं से वापस चली जाती है वानी जब अपने पिता के साथ मंदिर में दर्शन करने पहुची तो वो सब उसी देखकर हैरान हो गए वो मंदिर जाकर भगवान की प्रात्ना करके भगवान का धन्यवाद करने लगती है गरीबों को खाना बाटा और खपड़े दि आरूषी के कान में जुमके देखकर आग बबुला हो जाती है और उससे इर्शा करने लगती है आखिर इस गरीब के पास क्या आ गया है जो ये इतनी अमीर हो गई आरूशी चुपकर पता लगा ही लेती है कि ये सब उसके कानों के जुमके का कमाल है मुझे कुछ तो करना ह पड़ेगा और वो अगली सुभा वानी के घर आई और उसे बोली अरे वानी तुम्हारे कान के जुमके तो बहुत अच्छे लग रहे हैं मुझे दे दो कल मुझे साधी में जाना है मैं तुम्हें लोटा दूंगी वानी आरूशी के इस तरह से बोलने पर उसे मना नहीं कर प ऊर से हस्ते हुए भाग गई तभी वानी के गाड़ ने आकर कहा आपकी सहले भागती हुई जा तभी उसका पैर फिसल गया और गिर गई उसके सर से काफी खुन निकल रहा है वानी भागते हुए उसके पास गई और उसे उठाकर अपने घर की अंदर लेकर आई और उसकी मरहम पट्टे की और उसे घर पहुचा कर भी आई जब वानी अपने घर आती है तो वह पीतल की बात में आते ही जुम के फिर्जी चमकने लगे वानी बहुत खुश हुई तब ही कुछ दिनों बाद आरूशी फिर्जी आती है मुझे माफ कर दो वानी मेरे मन में लालच आ गया था मैं एक तांत्रिक के पास गई थी उसी के कहने से तुम्हारे जुम के फिर्जी चमकने करते हैं तो कैसी लगी यह कहानी हमारी कहानी को लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही मज़ीदार कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और हां बैल आइकन दबाना ना भूले जिससे आपको आगे आने वाली कहानियों की नोटिफिकेशन आ